नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में। स्माइल 3.0 के अंतर्गत काफ़ी साथियों के मन में कुछ प्रश्न आ रहे हैं, कुछ समस्याएँ आ रही हैं। आइए इस वीडियो के माध्यम से उन सभी समस्याओं का समाधान ढूँढने का प्रयास करते हैं। सबसे पहला प्रश्न आता है, पूर्व सत्र में पंजीकृत अभी तक क्रमोन्नत नहीं। मान लीजिए कोई बच्चा पूर्व सत्र में है और अभी तक वो क्रमोन्नत नहीं किया गया, तो उसकी क्या व्यवस्था की गई है? पूर्व सत्र यानी कि 2020-21 में पंजीकृत विद्यार्थी अभी भी उसी कक्षा में दिखाई दे रहे हैं, जिनको अगले सप्ताह की क्विज तक सिस्टम द्वारा क्रमोन्नत कर दिया जाएगा और वे वर्तमान कक्षा में दिखाई देने लग जाएँगे। साथ ही पूर्व सत्र की उच्चतम कक्षा के उत्तीर्ण विद्यार्थी जो अभी तक उसी कक्षा में प्रदर्शित हैं, तो वो आगामी क्विज से पूर्व सिस्टम द्वारा क्रमोन्नत करने पर स्वतः हट जाएँगे। तो ऐसी कोई परिस्थिति आपके सामने आ रही है तो चिंता करने वाली बात नहीं है, ये ऑटोमेटिकली सिस्टम के द्वारा ठीक कर दी जाएगी। अगला क्वेश्चन आता है, फिर पूर्व कक्षा में प्रदर्शित विद्यार्थी की क्विज का क्या होगा? तो इसके लिए इसका समाधान दे रखा है। इस सप्ताह की क्विज जो 26 जून को हुई थी, उनके पूर्व कक्षा स्तर यानी कि बिलो ग्रेड ज्ञान की परख हेतु दौरान टेस्ट लिया गया है। आगामी सप्ताह 3 जुलाई की क्विज में वे कक्षा स्तर के क्विज में भाग ले सकेंगे। तो अभी तक तो वो एक नॉर्मल सा टेस्ट लिया गया था, अब 3 जुलाई को जो टेस्ट होगा और आगामी जो टेस्ट होंगे वो कक्षा स्तर के होंगे। क्विज अभिलेख संधारण कैसे करें, ये सबसे मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है कि जो portfolio file में है उसको क्विज को हम कैसे रिकॉर्ड में रख सकते हैं। विद्यार्थी द्वारा क्विज पूर्ण कर लेने के पश्चात आंसर शीट के नाम से प्राप्त पीडीएफ फाइल को कक्षावार डाउनलोड करके प्रिंट लेकर संदर्भ एवं मूल्यांकन हेतु सुरक्षित रखें और प्रिंट को विद्यार्थी की प्रोफाइल यानी कि portfolio file में लगा देवें। हमें बच्चों को बोलना है कि जब उनका टेस्ट पूरा हो जाए तो जो पीडीएफ प्राप्त होगी वो हमको भेज दें और उसको हमें प्रिंट करके लगा लेनी है। ऑफलाइन बच्चों को हमें प्रिंट करके पेपर देना है, उसके बाद में उससे लेना है और उसको उसकी portfolio file में लगाना है। आगे आता है ऑफलाइन क्विज पार्टिसिपेशन कैसे। जिन विद्यार्थियों के पास व्हाट्सएप मोबाइल नहीं है तो क्विज के पीडीएफ का प्रिंट लेकर अध्यापक विद्यार्थी से करवाते हुए वापस प्राप्त करके portfolio में संधारित करेंगे। अगला क्वेश्चन आता है, क्या और कितना आवश्यक। बच्चों के लिए कौन-कौन सी चीज़ें आवश्यक रहने वाली हैं। प्रत्येक विद्यार्थी का पंजीयन कक्षा अध्यापक द्वारा व्हाट्सएप क्विज के नंबर, ये जो नंबर दे रखे हैं, इस पर किया जाना अनिवार्य है। बच्चा अगर नहीं कर पा रहा तो शिक्षक उसकी मदद कर सकते हैं, घर जाकर या फ़ोन पर ही बता सकते हैं।
प्रत्येक विद्यार्थी द्वारा प्रत्येक शनिवार को प्राप्त होने वाली क्विज को आगामी क्विज के एक दिवस पूर्व अर्थात आगामी शुक्रवार तक पूरा करना आवश्यक है। मान लीजिए शनिवार को क्विज होती है तो उसको जो अगला शुक्रवार आएगा तब तक उसको वापस ले लेना है और प्रिंट करके portfolio file में लगा देना है। चूँकि विद्यालय बंद रहने तक क्विज पार्टिसिपेट के अभ्यास से ही विद्यार्थियों के सीखने के मूल्यांकन का आधार होंगे, अतः माता पिता अभिभावक एवं शिक्षकगण अपने बच्चों से हर सप्ताह यथासंभव ऑनलाइन और इतर स्थिति में ऑफलाइन पार्टिसिपेशन अभ्यास अवश्य करवाएँगे। साथियों, ये बहुत ही ज़्यादा आवश्यक है क्योंकि जो इस बार का जो परीक्षा होगी वो इसी के आधार पर होगी और बच्चों को आगामी कक्षा में यदि इसी आधार पर प्रमोट किया जाएगा, इसलिए इसका रिकॉर्ड रखना भी ज़रूरी है और यह सुनिश्चित करना भी ज़रूरी है कि सभी बच्चे इस टेस्ट में भाग ले रहे हैं। बस इस वीडियो में इतना ही साथियों। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें, साथ ही अपने साथियों को वीडियो शेयर अवश्य करें। Thanks for watching this video.